प्रदेश के गुरफपुर से यहाँ पर बच्चों की मौत का सिलसला थम नहीं रहा बियाडी अस्पताल में पिछले 24 घंटों में 16 मासूमों की मौत हो गई मिर्थकों में से 6 बच्चे इंसेफलाइटिस के शिकार थी बता दे कि साल 1 जन्वरी से अब तक बियाडी मेडिकल कॉलिज में 1470 मरीज भरती हुए जिनमें से 310 की मौत हो गई आपको बता दे कि पिछले दिनों ऑक्सिजन की कमी से बड़ी संख्या में बच्चों की मौत हो गई थी यूपी सरकार लगातार ये दावा कर रहे है कि यूपी के अस्पतालों में विवस्था दुरुस्त है लिकिन जिस तरह से अस्पतालों में बच्चे दम तोड़ रहे हैं उससे तो यही लगता है कि सरकार के सारे दावे जूटे साबित हो रहे हैं